नमस्कार सस्रेकाल सलाम वालेकूं मैं वेरी गूरी इवनिंग तु थे इस्परेंस ऑफ सीए से सीए में क्रॉस ना इंडिया मैं डियर स्टूदेंस में को लग रहा है अब आपको एक लासस बहुत सही तरीके से आ रही हैं और आप इन क्लासस को इंजॉय कर रहे हैं तो आज जो हम टॉपिक लेने वाले हैं वो टॉपिक है सेक्शन 25A इंकम फ्रॉम हाउस प्रोपटी का यह कि स्पेशल प्रोविशन है जो कि बोलता है कि वाट शुडबी दर ट्रीप्मेंट और अन्रेलाइज रेंट रिसीव सब्सेक्वेंटली तो हमको जो एरियर अफ रेंट मिल आँ वो इतना मजा नहीं आता है इंपोर्टन एक कॉंसेप्ट क्या है बच्चों को पहले कॉंसेप्ट समझना होता है कि सर कॉंसेप्ट तो बता हो क्या है मैं यह वीडियो आज बना रहा हूं कि हम लोगों को समझ में आए कि अन्रेलाइज रेंट होता क्या है और एरियर यह समझ में आ जागा तो treatment तो मेरे लिए एक मिनट का काम है तो चले शुरू करते हैं सबसे पहले आपन देखते हैं कि आन्रेलाइज रेंट क्या होता है देखिए आन्रेलाइज रेंट को समझने से पहले आपन थोड़े सी एक भूमिका बान ले तो मकान मालक और टेनेंट के बीच में आपस में एक agreement होता है जिसको बोलते हैं अपन रेंट एग्रिमेंट कि इतना रेंट में आपको पे करूँगा टेक इन एक्जाम्पल कि दोनों के बीच में यह अपना मकान मालक और यह अपना खिरायदा टेनेंट डोनों के बीच में एक रेंट उग्रीमेंट as per the rent agreement यह आज clear हो चुका है इन्होंने इस agreement की registry वगरे करवा ली है income from house property मकान माले की decide हो गई है कि उसको annually 2,40,000 receive होगा एक बहुत simple सा treatment है इस तरीके से ही बात हुई है इसी तरीके से agreement हुआ है दोनों parties ने sign किया अब क्या होता है कि यह agreement तो बन गया लेकिन दोनों parties से बीच में अपने आपस में थोड़ा बहुत चलता रहते है कि sir एक तरीकों नहीं तीन तरीकों payment कर देता हूँ अभी salary नहीं है यह अभी पैसे नहीं है थोड़ा पीछे आगे पीछे होता रहते है तो क्या हुआ जो tenant था उसने मकान माले को साल end होते होते February और March का किराया नहीं दिया दे दूँआ दे दूँआ करके चलता रहा चलता रहा करके और पूरा साल कंप्लीट हो गया February मार्च इकल गया उसने किराया नहीं दिया उसने उसको बहुत फोकस किया कि भीया दे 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 पीछे पढ़ा रहा लेकिन किरायदार नहीं दिया बुरा रहे कोरोना हो गया है इंकम खतम हो गई है ये प्राब्लम हो गई है वो प्राब्लम हो गई कोई भी प्राब्लम हो गिना रहा है लेकिन मकान मालेक ने तो शो करा हुआ है कि मेरी total income कितने आने वाले house property से टू लेक 40,000 पर क्या 2 लाक 40,000 उसको relies हुए क्या नहीं हुए उसको कितने relies हुए उसको 10 महीने का किराया relies हुए that is 20,000 इंटो 10 टू लेक तो कितना relies नहीं हुए दो महीने का किराया relies हुए 20,000 into 2 यानि 40,000 तो 40,000 जो उसको पैसा रिसीव नहीं हुआ वो खेलाता है unrealized rent जो पैसा realized नहीं हो उसको क्या कहते है बन unrealized rent ठीक है अभी जो unrealized rent है वो वही है न जो हमको पैसा नहीं मिला तो बताओ ये मकान मालिक अपनी income from house property कितनी शो करेगा 2 lakh 40,000 या 2 lakhs सिंपल सी बात है 2 lakh रुपे शो करेगा क्योंकि कमाय है उसने 2 lakh रुपे 2 lakh 40,000 शो करके क्यों अपनी income बढ़ाएगा क्यों अपना tax जाता देगा exactly ये शो भी यहीं करना चाहता है 2 lakh रुपी पर government बोलते कि नहीं ये तो आपकी आपसी तेल तालमेल है कि आप ऐसा बोल रहा हमारे हिसाब से rent agreement में आपको 2 lakh 40,000 receive होने चाहिए आपने हो सकता है फरवरी मार्च में cash में पैसा लिया हो हो सकता है आपने कहीं और किसी अकाउंट में पैसा डलबाया हो हमारे हिसाब से तो आपको 2 lakh 40,000 मिले your income from house property 2 lakh 40,000 आपको उसी के ऊपर टेक्स का payment करना पड़ेगा यही आपके gross total income में जोड़ी जाएगी तो मकान माले को unrealized rent प्रूव करना पड़ता है कि actual में उसको यह rent relies नहीं हुआ है तो कैसे प्रूव करेगा कि unrealized rent है सही में मुझे प्रूव नहीं मानने जाओगे कि जो 40,000 आपको realize नहीं हुआ है पहली condition देखे conditions लिखता हूँ मैं इस तरफ देखे पहली condition पहले तो आप यह बताएगे कि जो आपने यह rent agreement बनाया था यह bona fide है या नहीं है यानि कि बाकाइदा signature हुए दूसरा आप यह बताएगे कि आप कह रहे हूँ कि आपने कोशिश करी उससे लेने की पीछे पड़े आप उसके रोज धमकाया उसको लीगल action लिया उसके खिलाफ पुलिस में complaint करी उसके खिलाफ यह सारे legal actions वगेर आपने लिये है तो अगर आपने legal actions वगेर उसके खिलाफ लिये है तो फिर हम मानेंगे कि हाँ आपने कोशिश तो करी है अच्छा अब legal action लिये तो फिर आप हमारे पास क्यों आ रहे है legal action लिये है पैसा मिली जाएगा अच्छा वो legal action लेने के बाद उसका कोई result आपके favor में नहीं आया यानि कि आपने legal action भी लिया और उससे कोई भी आपको फाइदा नहीं हुआ है ठीक है तीसरा point भी clear हो गया चौता point क्या बोल रहा है चौता point ये बोल रहा है कि अब हम आपकी ये बात मान गए है कि आपकी tenancy जो है वो bonafidey है आपने legal action लिया आपको legal action से कोई फाइदा नहीं हुआ आप यहाँ पर deduction लेना चाहते है आप यहाँ पर एक बात ध्यान रखना आप इस बंदे से तंग हैं जिसने आपको किराया नहीं दिये किस घर का किराया नहीं दिये इस घर का किराया नहीं दिये अब अगर इस घर का इसने किराया नहीं दिया है तो यह जगडा सिर्फ घर का नहीं है उस बंदे से भी है तो कहीं ऐसा ना हो कि जो वो same tenant को आपने अपनी और कोई property नहीं दे रखी हो अगर वो आपकी और किसी property में रहता है तो sir फिर तो आप दोनों तो सही हो अपना अपनी अलगी setting बना रखें तो वो आपकी और किसी property में भी नहीं रहता हो अगर आप यह चारो conditions पूरी करते हो तो हम मानेंगे कि यह जो rent है यह actual में unrealized rent है तो this is all about unrealized rent unrealized rent का deduction आपको तभी मिलेगा अब जब आप यह चारो conditions पूरी करोगे now the next is area of rent अब area of rent क्या होता है sir area of rent हमको जो हिंदी में मिनिंग समझ में आ रहा है वो होता है कि जो बकाया था वो अब मिला है यानि कि जो पहले unrealized हो गया था वो आप मिले अरे नहीं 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 कि area of rent unrealized rent से अलग है वो unrealized रेंट है वो तब जो उस टाइम पर आपने पेमेंट नहीं कर रहा था that become unrealized area of rent क्या होता है मैं आपको समझाने कोशिश करता हूं देखें दोनों के बीच में agreement हुआ था और यह agreement लेट से तीन साल का बना जो lease agreement बना जो rent agreement बना और इस तरीकी से बना कि आपको 20,000 पर मन देने साल 24,200 का payment करना पड़ेगा यानि कि रेंट हर साल 10% से इंग्रिमेंट होता रहेगा यह इस तरीके से रेंट agreement बनता है और आप लोग इस से अवेर है अब जो टेनेंट है वो यहां पर इस घर में रह रह रहा है और कूरे साल बर उसने 20,000 रुपे का payment करा यानि कि 2,44,000 का payment रेंट रहा कुछ रेंट रहा क्या नहीं रहा सीधी बाद चल रही है लेकिन जादा किराया अभी मेरे बसकी नहीं है तो बुला अरेता से तो किराया बुड़ा बुलता है नहीं साल मेरे लिए भारिया मैं नहीं दे पाऊँगा वो कह रहा है नहीं दे पाऊँगे तो निकल जाओ भी है ना वो घर चोड़ रहा है और ना वो बड़ा हुआ किर यह लगा दी कि सर ये तो मेरी बात मानी ने रहा है मेरा घर भी खाली नहीं कर रहा है मेरे को जो कितना भी किराया बनना चाहिए वो देता भी नहीं है हाँ दे रहा है पर पुराना किराया दे रहा है नया किराया नहीं दे रहा है तो हर महीने 2000 रोपे कम दे रहा है, यानि कि इसके पास मेरा हर मेने का इतना बकाया हो गया है तो quote अगर मकान माले की favor में order pass करती है तो जो पुराना पैसा हर मेने का 2000 बनता था, अगर tenant वो पैसा मकान माले को देता है, तो वो अपने को क्या कहलाता है, area of rent कि यह जो मुझे मिलने चाहिए थे हर मेने, वो बाद में जाके मिले तो area of rent का अब होता है जब आपके rent में increment होता है और वो increment वाला portion tenant ने नहीं दिया होता है, तो वो धीरे-धीरे tenant के उपर क्या बनता जाता है obligation बनता जाता है, और जब वो हमको पे करता है, तो we received area of rent, तो unrealized rent is a different thing and area of rent is a different thing, I hope आपको यह दोनों concept अच्छे से समझ में आ गए होगे, अगर आपको यह दोनों concept बहुत अच्छे समझ में आ गए हैं, तो it is the right time, कि अब हम देखें कि इन दोनों concept में text treatment क्या होता है text treatment of unrealized rent और area of rent हमारी घर की जो भी annual value आती थी यानि कि अगम को जो भी actual rent receive हुआ या जो expected rent था, whichever is higher हमारी घर की annual value थी उसको बोलते हैं, अपन gross annual value GAV, उसमें से अगर हमने कोई taxes का payment कर दिया है, तो सर वो हटा दो जो बचे का वो खेलागी, anyway net annual value हमारी यह है net annual value में से अपन दो deductions देते थे, एक deduction है अपना section 24A में, statutory deduction जो कि 30% मिलता ही मिलता है आपको तो पहला deduction 24A में deduction under section 24A, which is 30% of energy और उसके बाद है interest on loan, interest on borrowed capital, जो भी आपने interest का payment करा है पिछले साल bank को, तो यहाँ पर अगर मैं अपना जो अपने calculation लिया था, उसके हिसाब से डाल के देखूं, तो देखिए इस कॉलम में मैं डाल रहा हूं कि 2,40,000 मेरा gross annual value मैंने यह expect करा था कि मेरा annual value यह, annual value यह होना चाहिए ठीक है, municipal taxes नहीं है तो मेरा net annual value भी यह होना चाहिए, 2,40,000 अब इस 2,40,000 के उपर बताइए, मुझे कितना deduction मिलेगा, बोलिए so 30% मिलेगा तो 2,40,000 का 30% आप अगर देंगे, तो it comes to 72,000 clear है बत और 1,00,000 रुपे का मैं interest on borrowed capital माल लेता हूं तो आपने 72,000 यह और 1,00,000 यह माइनस करा, उसके बाद आपका आता है house property की यह income यह एक general था, general point अब अगर आपको rent realize नहीं होता है rent realize नहीं होता है तो आपकी calculation कैसे होती है बहुत simple साथ देखिए आपकी calculation होती है, जो gross annual value है वो 2,40,000 होनी चाहिए थी पर क्या आपको realize हुए क्या पूरे पैसे नहीं, आपको 40,000 realized नहीं होगा है तो annual value आपकी निकल के क्या आगई सर, actual में तो आपको annual value खाली 2,00,000 रुपे मिली net annual value भी आपकी 2,00,000 है क्योंकि municipal taxes नहीं है, तो अगर आपकी NAV 2,00,000 रुपे है तो आपको deduction कितने पे मिलेगा, 240 पे है मिला था क्योंकि NAV जादा थी तो आपको खाली 60,000 मिला अब आपने interest on borrowed capital कितना minus करा, उसको कोई फरक नहीं पड़ता आपकी annual value है या नहीं आपने interest दिया है, वो 1,00,000 रुपे और accordingly आपका house property का income ये निकल किया है, अब जो पहले case में आपका house property का income निकल किया है, और दूसरे case में निकल किया है, ये इसलिए difference आया है क्योंकि आपको annual values पर कम मिलिये और accordingly 24A का deduction change हुआ है, 24B पे कोई फरक पड़ा क्या? नहीं पड़ा, interest on loan को कोई फरक नहीं पड़ता, उसको annual value से कोई होता है, तो accordingly मैं यहीं बोल रहा हूं, कि मान लिजे कल को आपको एक 40,000 रुपए है, आपको area of rent या unrealized, sorry, unrealized rent आपको receive हो गए, तो अब हमको अगर ये 40,000 रुपीस receive होते हैं, तो हम कौन सा deduction देंगे, कौन से deduction पर impact पड़ाता 24A पे, तो tax treatment यह है, कि अगर आपको unrealized rent receive हो, या area of rent receive हो, तो वो just time पर receive नहीं होगा था, तो उसका deduction 24A का उस time पर नहीं मिला था, तो उसका deduction आप कब दे देंगे, अब दे देंगे, तो 24A का deduction देंगे 40,000 के उपर, which comes to, बताइए, 12,000 रुपए, और actual में फिर आप इस साल के income कितनी माने जाएगी, 28,000, और देखे, difference में आपको दिखाता हूँ, कैसे कैसे, difference आया, पहले 40,000 का difference आया, फिर यहाँ पर deduction में 12,000 का difference आया, और फिर आखरी में, दोनों income के बीच में, 28,000 का difference आया तो और वही सब कुछ सामने निकल के आ गया, तो साथ में साथ प्रूफ भी हो गया, तो आपको मैं समझता हूँ, कि ये concept बहुत अच्छे समझ में आयागा, मैंको main focus था कि आपको concept समझ में है, treatment तो इसका बहुत असान है, तो अगर आपको ये concept अच्छे समझ में आया हो, तो प्लीज, वीडियो को like कर लिजे, share करना तो कभी मत भूलना, और subscribe अभी तक जिन viewers ने नहीं कर रहा हो, करो subscribe और अपने दोस्तों से subscribe कर रहा हो, ठीक है, तो आज इस class को यहीं पर खतम करते हैं, next class में friends से आप से मिलेंगा, तब तक के लिए, thank you so much